अधेक्ष महोदे मैं आपकी धन्यवादी हूँ कि आज मुझे आपने 2024 के इस बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ मगर मुझे इस बात का अभास है कि यह जो अठार्मी लोगसभा है यह कोई सामान्य लोगसभा नहीं है इस लोगसभा का जो चुनाव हुआ है उसमें हमारे जो शिष्ञ नितित्तों हैं हमारे मान्य परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो हैं वो हातिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पातर हैं हम सब भाते जनता पार्टी के लोग जिनें ये सौभागय प्राप्थ हुआ और मैं ये भी मानती हूँ के हमारे भातवर्ष की जनता जिनोंने एक स्थेर, सहज और सफल सरकार को चुना है और एक संकल्प को चुना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते हैं के आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थववस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संगहर्ष सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थववस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंती तरहता था पिछले दस सालों में वो अर्थववस्था 11 में से पांच में नंबर पे आई है और बहुत तिवरता से जो है तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बजट है इस बजट से जो है वो हमारी अर्थववस्था को भी तीवरता मिलेगी महोदे जी और जो हमारा 2047 का जो संकल्प है कि विकसित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम economy बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएंगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड़ाई जिससे ना जाने कितने जन, धन, पशु, जमीन की हमारे लोगों को जो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस तरास्ति के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आपा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहाँ की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो भष्टाचार नीतियां है आज भी हमारे लोग जो है उस बार के परभाव से जो पिडित है मैं आदर्णिय और माननिय हमारी जो विक्ट मंतरी है शिर्मती सिता रमनजी का मैं आभार विक्ट करती हूँ कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक special relief fund की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका आभार प्रियक्ट करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बता कर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है कि जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भातिय जन्ता पाटी ने हिमाचल परदेश में किया है वो उतना काम हमारे आजादी के बाद साथ सालों में भी हिमाचल परदेश में नहीं हुआ था आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे और आप सब हिमाचल जाते रहे होंगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर आजादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे माननेया जो पुर्व परधान मंतरी अडल भिहारी जी रहे है उन्होंने अपने कारयकाल में जो है वो ग्रामिन परधान मंतरी सड़क योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले 10 वर्षों में परधान मंतरी नर हमारे हिमाचल में पहुंचाया है हमारे हिमाचल जैसे छोटे से राच्य को साड़े तीन हजार क्रोड की लागत का मनालिक किर्थपूर जो है वो हाइवे दिया हुआ है जिसमें माने मोदे जी पांच से जादा टनल है और 37 से जादा उसमें ब्रिजिज है ऐसे वेश्विक की जो है हमें इंफ्रास्टरक्श्र वहां पर मिली है और साथ ही पूरे देश के लिए जो एक बहुत इद्भूत इंफ्रास्टरक्शर माबर है जैसे कि हमारी अटल तरनल Netwood की सबसे लंबी तरनल है और वो एक सिंगल टूब हाइवे जो है वो हूँ पूरे विश्व के ल तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है इसमें लग जाए लेकिन लाखो लाभारती जो है वो चाहे मुफ्तराशन हो चाहे पी-म की जो है वो मकान हो या आयुशमान हो हमारा हिमाचल परदेश एक ऐसे राजे है जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहां घर-घर में जो है वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है एक भी माता एक भी बहन गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है और मेरा ये जो सवभाग्य है अठारमी लोग सभा में महोदे जी मेरा ये सवभाग्य है कि जब मैं यहां पे आई थी तब महिला आरक्षन बिल जो राजनिती मे महिलाओं को जो है 33% आरक्षन देता है वो बिल भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही ये सौभाग्य शाली जो है आठवी अठार्मी जो लोग सबा है और मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो बिल है ये आवश्य ही इंप्लोईमेंट हो या चाहे स्टार्ट अप इनोवेशन हो चाहे हमारे गरीब और मिडल क्लास को टैक्स रिलेक्सेशन हो या हमारे जो अनदाता किसान हो उन पर फोकस हो ये मैं इसे होलसम बजट कहती हूँ और मेरी एक प्रातना रहेगी हमारे सरकार से के हमारे मंडिक शे तो अवश ही हमारे जनता का टूरिजम की दिष्टी से बहुत कल्यान होगा वो हमें जरूर इस विश्य में सोचे और मुझे लगता है ये जो बजट है हम हिमाचल के वासी जो है इसका पूरी तरीके से जो है वो वेलकम करते हैं और धन्यवाद